नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for all. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है आर्टिकल सीरीज की ये दूसरी वीडियो। जी, आर्टिकल सीरीज की ये दूसरी वीडियो है। यहाँ हम अभ्यास करेंगे प्रश्न संख्या एक से लेकर के प्रश्न संख्या पच्चीस तक के खाली स्थानों में हम ए और एन का प्रयोग करेंगे। बच्चों, इस वीडियो को देखने से पहले आप इस सीरीज की पहली वीडियो को अवश्य देखेंगे, जहां हमने बताया है आपको कि जिस शब्द के पहले आपको A/An का इस्तेमाल करना है उस शब्द को आप हिंदी में लिखेंगे। जी, जिस शब्द के पहले आपको A/An का इस्तेमाल करना है उस शब्द को आप हिंदी में लिखेंगे। हिंदी में लिखने पर यदि उसका पहला अक्षर, पहला लेटर, पहला वर्ण क से ज्ञ के बीच में हुआ तो उसका साउंड कॉन्सोनेंट साउंड होगा और उस शब्द के पहले आप ए का प्रयोग करेंगे। यदि उसका पहला लेटर, पहला अक्षर, पहला वर्ण अ से अह के बीच में होता है तो आप उसे वॉवेल साउंड समझेंगे और उसके पहले एन का प्रयोग करेंगे। तो इसी नियम को ध्यान में रखते हुए आइए इन पच्चीस वाक्यों में A/An भरते हैं। आप बच्चों इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखेंगे ताकि आपको भी कॉन्फिडेंस आए। जितना कॉन्फिडेंस आएगा उतना ही आप परीक्षा में बेहतर करेंगे। और ये जो प्रश्न है, इस प्रश्न का संबंध किसी खास बोर्ड से नहीं है, किसी खास वर्ग से नहीं है, ये आजीवन आपके काम आएंगे बच्चों। तो आइए एक एक करके खाली स्थानों को भरते हैं। पहला है सी गिफ्टेड मी खाली स्थान एच एम टी वॉच। उसने मुझे एक एच एम टी वॉच उपहार में दिया। तो एच एम टी के पहले बच्चों आपको ए और एन का इस्तेमाल करना है, तो आप इसे हिंदी में लिखें। तो आपने क्या लिखा बच्चों, एच। तो इसका पहला लेटर जो है, पहला अक्षर जो है ये ए आया है और ए अ से अह के बीच में आता है, इसलिए इसका साउंड वॉवेल हुआ, अतः हम खाली स्थान में एन भरेंगे। जी, she gifted me an H M T watch. मैं फिर से कह रहा हूँ कि जिसके पहले A/An का इस्तेमाल करना है उसको आप हिंदी में लिखें। उसका पहला अक्षर क से ज्ञ के बीच में आता है, ए का प्रयोग करें। अ से अह के बीच में आता है, वॉवेल साउंड हुआ, एन का प्रयोग करें। इसलिए हमने पहले में एन किया। दूसरा देखते हैं, श्रीलंका इज खाली स्थान आईलैंड। तो बच्चों आप आई ऐसे लिखेंगे तो इसका पहला अक्षर अ हुआ, तो अ से अह के बीच में आता है ये, अतः इसका साउंड वॉवेल साउंड हुआ, अतः इसके पहले भी हम यहाँ पे एन का प्रयोग करेंगे। बच्चों तीसरा है क्रिकेट इज खाली स्थान इंटरेस्टिंग गेम। क्रिकेट एक रोचक खेल है, तो इंटरेस्टिंग को फिर से आप हिंदी में लिखिए बच्चों। तो पहला अक्षर इसका ई हुआ जो अ से अह के बीच में आता है, साउंड वॉवेल होता है, इसलिए हम इसके पहले भी एन का प्रयोग करेंगे। नंबर फोर है we go to Shimla once खाली स्थान ईयर। हम लोग वर्ष में एक बार शिमला जाते हैं। तो बच्चों ईयर जो है ना, आप इसको भी हिंदी में लिखेंगे तो आप ईयर को ऐसे लिखते हैं बच्चों। तो इसका पहला अक्षर य हुआ, तो य क से ज्ञ के बीच में आता है, इसलिए इसका साउंड कॉन्सोनेंट साउंड हुआ, अतः हम इसके पहले ए भरेंगे। जी, we go to Shimla once a year, हम लोग वर्ष में एक बार शिमला जाते हैं।
नंबर पाँच है बच्चों, इट इज़ खाली स्थान यूजफुल रूल। तो यूजफुल को फिर से हिंदी में लिखिए बच्चों, तो पहला अक्षर इसका य हुआ जो क से ज्ञ के बीच में आता है, अतः इसका साउंड कॉन्सोनेंट हुआ और इसके पहले तो हम ए का प्रयोग करेंगे। बच्चों ये पूरा खेल साउंड का है, अगर कॉन्सोनेंट साउंड है तो ए करें, वॉवेल साउंड है तो एन करें। तो कॉन्सोनेंट साउंड मतलब क से ज्ञ और वॉवेल साउंड का मतलब अ से अह। अगला आई वांट टू बाई, मैं खरीदना चाहता हूँ वन वे टिकट, एक तरफा टिकट खरीदना चाहता हूँ, तो आप इसको हिंदी में लिखिए बच्चों। तो आपने क्या लिखा, वन, तो पहला अक्षर व हुआ जो क से ज्ञ के बीच में आता है, अतः इसका साउंड कॉन्सोनेंट साउंड हुआ, इसलिए यहाँ पे हम ए भरेंगे। नंबर सेवन है सी इज खाली स्थान एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल गर्ल, वह एक बहुत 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 ही खूबसूरत लड़की है बच्चों। तो यहाँ पे एक्सट्रीमली को आप हिंदी में लिखेंगे, जिसकी शुरुआत बच्चों ई से होती है, तो ई अ से अह के बीच में होता है, इसलिए हम यहाँ पर एन भरेंगे। She is an extremely beautiful girl. Number eight कहता है बच्चों your friend, your friend is खाली स्थान एल आई सी एजेंट। आप एल को बच्चों हिंदी में लिखेंगे तो पहला अक्षर ए हुआ जो अ से अह के बीच में आता है, इसका साउंड वॉवेल साउंड होता है, इसलिए हम यहाँ पे एन का प्रयोग करेंगे। Your friend is an L I C agent, आपका मित्र एक एल आई सी एजेंट है। नंबर नाइन कहता है बच्चों कि रमन इज खाली स्थान ऑनररी सेक्रेटरी। रमन जो है ना एक ऑनररी सेक्रेटरी है, एक अवैतनिक सचिव है। तो ऑनररी को बच्चों आप हिंदी में लिखिए तो पहला अक्षर अ हुआ जो अ से अह के बीच में आता है, अतः इसका साउंड वॉवेल हुआ, तो आप यहाँ पे एन का प्रयोग करेंगे। बच्चों याद रखिएगा, एच से शुरू होने वाले, ओ से शुरू होने वाले, ई से शुरू होने वाले और यू से शुरू होने वाले जो वर्ड होते हैं ना, उनके पहले A/An के प्रयोग करते वक्त सावधानी बरतेंगे। जैसा कि यहाँ पे है ऑनररी, ये शुरुआत एच से है लेकिन पढ़ते इसको ऑनररी है, तो इसलिए साउंड इसका वॉवेल हुआ, एन कर देंगे। नंबर टेन है फ्रेंच इज नॉट खालिस्तान ईजी लैंग्वेज। फ्रेंच कोई आसान भाषा नहीं है, तो ईजी को बच्चों हमने हिंदी में लिखा तो ई हुआ, तो अ से अह के बीच में हुआ, इसका साउंड वॉवेल साउंड हुआ, इसलिए हम इसके पहले एन करेंगे। French is not an easy language. Number eleven कहता है डॉक्टर राहुल सिंह इज खाली स्थान एमबीबीएस। राहुल सिंह जी जो है ना वे एमबीबीएस है, तो एमबीबीएस के पहले A/An करना है, तो आपने एम ऐसे लिखा, तो एम ऐसे लिखा तो पहला अक्षर इसका ए हुआ जो अ से अह के बीच में हुआ, इसलिए साउंड इसका वॉवेल साउंड हुआ, तो आप यहाँ पे एन भरेंगे। आप बच्चों एम पर नहीं जाएंगे, आप कॉन्सोनेंट पे नहीं जाएंगे, आप इसके साउंड पे जाएंगे। तो doctor Rahul Singh is an MBBS.
नंबर बारह कहता है बच्चों you are खाली स्थान अनलकी स्टूडेंट, आप एक अभाग्य विद्यार्थी हो, आप एक आ, मतलब आपका भाग्य ठीक नहीं है, ऐसे विद्यार्थी हो आप। तो अनलकी को आप बच्चों हिंदी में लिखेंगे। जब हम अनलकी को हिंदी में लिखेंगे तो पहला अक्षर इसका अ होता है, जो अ से अ के बीच में आता है, साउंड वॉवेल हुआ, इसलिए हम यहाँ पे एन भरेंगे, you are an unlucky student. अगला तेरह, he looks as stupid as owl, वह मतलब वैसे ही उतना ही स्टूपिड दिखता है जितना कि उल्लू। तो बच्चों आउल आप ऐसे लिखेंगे तो पहला अक्षर अ हुआ, साउंड वॉवेल हो जाएगा, इसलिए आप यहाँ पे एन का प्रयोग करेंगे। <coughs> नंबर चौदह कहता है बच्चों विजय सिंह इज खाली स्थान एक्सपीरियंस्ड टीचर। आप बच्चों इसको हिंदी में लिखेंगे तो बच्चों ई से इसकी शुरुआत होगी, जो अ से अ के बीच में होता है, इसलिए साउंड वॉवेल हुआ और आप एन भरेंगे, Vijay Singh is an experienced teacher. Number fifteen कहता है बच्चों खाली स्थान orange is a tasty fruit, यानी ऑरेंज जो है ना एक टेस्टी मतलब एक स्वादिष्ट फल है। तो ऑरेंज को हिंदी में लिखिए, हिंदी में लिखेंगे अ आएगा तो साउंड इसका वॉवेल होगा, इसलिए बच्चों आप यहाँ पे एन भरेंगे, an orange is a tasty fruit. Number sixteen है I have seen, मैंने देखा है, क्या देखा? यूनिक साइट, एक अनोखा दृश्य। तो यूनिक को हिंदी में लिखे य हुआ तो क से ज्ञ के बीच में आता है, इसलिए साउंड हुआ बच्चों कॉन्सोनेंट, तो हम यहाँ पे ए भरेंगे। फिर देखिए Mrs Rashmi is honourable man, man से अच्छा होगा बच्चों यहाँ पे आप लेडी करेंगे, ये एक एरर हो गया है मुझसे। तो मिसेज रश्मि इज ऑनरेबल को आप हिंदी में लिखिए, यानी रश्मि क्या है, एक सम्मानित महिला है, तो ऑनरेबल ऐसे लिखते हैं बच्चों, अ आ जाएगा तो अ अ से अ के बीच में हुआ, यद्यपि एच है लेकिन इसका उच्चारण ओ से शुरू होता है, इसलिए इसका साउंड वॉवेल हुआ, हम एन भर देंगे, Mrs Rashmi is an honourable lady. Number अठारह है I am खाली स्थान असिस्टेंट टीचर। सच में बच्चों मैं एक सहायक शिक्षक हूँ, तो असिस्टेंट को हिंदी में लिखेंगे तो फिर अ ही आएगा, जो अ से अ के बीच में हुआ, वॉवेल साउंड हुआ, इसलिए हम यहाँ पे एन भरेंगे, I am an assistant teacher, मैं एक सहायक अध्यापक हूँ, मैं एक सहायक शिक्षक हूँ। नंबर उन्नीस कहता है शी डाइड, वह मर गई, विदाउट खाली स्थान एयर। बच्चों एयर का मतलब होता है वारिस, वह बिना उत्तराधिकारी बिना वारिस की उनकी मृत्यु हो गई। तो ए देख रहे हैं ना, तो ये अ से अ के बीच में होता है, साउंड इसका वॉवेल हुआ, इसलिए हम यहाँ पे एन भरेंगे। She died without an heir, वह बिना वारिस के ही उनकी मृत्यु हो गई। नंबर ट्वेंटी कहता है बच्चों विल यू गिव, क्या आप देंगे पीस ऑफ ब्रेड, तो चूंकि पीस है क्या भर देंगे a, will you give a piece of bread, क्या आप मुझे एक रोटी देंगे, ये जरूरी है यहाँ पे।
नंबर ट्वेंटी फर्स्ट कहता है I am खाली स्थान एम ए इन इंग्लिश, मैंने अंग्रेजी में एम ए किया हुआ है, तो आप एम ए को हिंदी में लिखिए एम, तो पहला अक्षर ए हुआ तो अ से अह के बीच में हुआ, इसका साउंड वॉवेल साउंड हुआ, इसलिए हम यहाँ पे एन भर देंगे। ट्वेंटी सेकेंड है द वर्कर्स हैव फॉर्म्ड, यानी मजदूरों ने बनाया है, क्या बनाया है? यूनियन, तो यूनियन को हिंदी में लिखिए य हुआ तो क से ज्ञ के बीच में हुआ, साउंड इसका कॉन्सोनेंट हुआ, इसलिए ए भरेंगे। The workers have formed a union, यानी मजदूरों ने एक संघ बनाया हुआ है। नंबर ट्वेंटी थर्ड है सी वाज खाली स्थान हम्बल गर्ल, यानी वह एक विनम्र लड़की है, वह एक नम्र लड़की है, तो हम्बल को हिंदी में लिखेंगे तो ह हुआ बच्चों, जो क से ज्ञ के बीच में आता है, कॉन्सोनेंट साउंड हुआ, हम यहाँ पे ए भर देंगे। She was a humble girl, वह एक नम्र नेक लड़की थी। <clears throat> ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर्थ कहता है I am waiting for half, मैं हाफ आवर, मैं आधे घंटे से प्रतीक्षा कर रहा हूँ। तो बच्चों यद्यपि ये एच है लेकिन आप इसको हिंदी में लिखिए तो अ हुआ तो साउंड इसका वॉवेल हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे एन भर देंगे। I am waiting for half an hour. और अंतिम है ही लॉज्ड खाली स्थान F I R against me, उसने मेरे खिलाफ एफ आई आर दर्ज किया हुआ है, तो एफ को आप हिंदी में लिखिए बच्चों, तो इसका पहला लेटर ए हो जाएगा जो अ से अह के बीच में हुआ, इसलिए आप यहाँ पर एन भरेंगे। तो ये बच्चों Articles पे बेस्ड 25 सेंटेंसेस थे। यहाँ पे बारी बारी से मैंने ए और एन भरा, संबंधित नियम की भी मैंने चर्चा की। आप इस वीडियो को देखें, इससे पहले वाली जो मैंने वीडियो डाली है उस वीडियो को भी देखें, और इसके बाद लगातार वीडियो बच्चों मैं डालता रहूँगा आर्टिकल से संबंधित। तो यह वीडियो आपको कैसी लगी अपने सुझाव जरूर दें बच्चों। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, वीडियोस को लाइक भी करें, अपने मित्रों से भी शेयर करें, अपने सुझाव भी देते रहें ताकि भविष्य में मैं और सुधार कर सकूं और, और उपयोगी वीडियो आपके लिए ला सकूं। अगर ये वीडियो पसंद आए बच्चों तो लाइक ज़रूर करेंगे। तो इस वीडियो को समाप्त करते हुए मेरे साथ बोलें जय हिंद।